Hello and नमस्ते दोस्तों, welcome back. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग से किचन ऑर्गेनाइजर शेयर करने वाले हैं जो आपको मार्केट में काफ़ी कॉस्टली मिलेंगे, बट हम घर पर बहुत ही सस्ते दामों में बना सकते हैं और किचन को बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। I hope कि वीडियो भी आपको काफ़ी पसंद आने वाला है, तो एंड तक ज़रूर से देखिएगा। तो आज हमें अपने किचन को के काउंटर टॉप को ऑर्गेनाइज भी करना था, क्लीन भी करना था, तो सोचा कुछ चेंज क्यों ना किए जाएं। तो मेरे घर में ये ना इस तरह के फ्लैप्स पड़े थे जो हम लोग फर्नीचर के लिए यूज़ करते थे, उस तरह की प्लाई रखी थी और ये बिल्कुल भी मेरी नहीं है <laughs> जो मेरे मकान मालिक हैं उनकी होगी, ऊपर पड़ी थी फालतू की। तो मैं सोची कि कुछ ना कुछ इसका करूँगी। तो 100 रुपये का लाई थी सबसे पहले तो ये जो काटने वाला था कटर, क्योंकि मेरे पास कुछ था नहीं, तो फिर सोचा कुछ तो लाना पड़ेगा। और इसको थोड़ी सी मेहनत करके अच्छे से काट लिया है मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग, जितना मुझे किचन में चाहिए था वो आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। भाई मेरे तो हाथ दर्द होने लग गए थे, तो हस्बैंड को भी काम पर लगा दिया है, हेल्प से हो जाएगा। थोड़ी सी मेहनत लगी और ये प्लाई ना अच्छे से कट हो जाती है घर पर ही, बट थोड़े तो हाथ की जो एक्सरसाइज है वो तो करनी पड़ती है। और इस तरह के पतले पतले भी फ्लैप्स टले हुए थे ना, उनको भी मैंने थोड़े थोड़े साइज़ के काट दिए हैं, क्योंकि मैंने सोचा इस तरह से मैं इसको लगा लूँगी, थोड़ा तो जुगाड़ करना पड़ेगा क्योंकि। और साथ ही साथ कील भी लाई थी जो लकड़ी के लिए ही होती है, बट थोड़ी सी लंबी चाहिए होंगी। सो मैंने इसको अच्छे से कीलों से ठोक लिया है और हथौड़ी भी मेरे पास नहीं थी, तो एक पत्थर मिल गया था, तो उससे ही मैंने इसको अच्छे से लगा लिया है। बट वो जो हमने काटे थे ना डंडे, उसको नहीं लगाया है। इस तरह की एक प्लाई और मिल गई थी जिसमें सनमाइका लगी हुई थी, तो उसको मैंने इस तरह से बना दिया है। एंड उसके बाद आप इस पर कलर चाहें तो कर सकते हैं, बट मैंने ऊपर वॉलपेपर लगाया है और ये मेरे पास मंडाला आर्ट वाला वॉलपेपर था, तो ये मुझे अच्छा भी लग रहा था, थोड़ा सा यूनिक, क्योंकि मार्केट में या ऑनलाइन मार्केट में तो इस तरह के मिलते नहीं हैं, ऑनलाइन ही हम लोग अक्सर मंगाते हैं। तो ये काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं मेरे हिसाब से, 1000, 1200, 1500। मेरी तो अभी तक मतलब मैंने काफ़ी बार सोचा मैं कुछ मंगाऊं, बट थोड़ा सा कॉस्टली देख के ना मेरी हिम्मत नहीं होती थी लेने की। और मुझे चाहिए भी था, मुझे लग रहा था एक इस तरह का मैं एक ऑर्गेनाइज़र अपने लिए ख़रीद लूँ, तो मैं फिर मुझे मन में जुगाड़ आया तो मैंने आराम से इसको घर पर बना लिया, बहुत ही ईज़िली बन गया था। और जो साइड में सनमाइका नहीं लगी है ना, तो वहाँ पर हमने इस तरह का एक्रेलिक पेंट कर दिया है और बिल्कुल वाइट कलर का हो गया था। और ये ना देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे ख़रीदा ही हो, बट हाँ उतनी फिनिशिंग तो चीज़ों में नहीं आती है, बट हाँ काफ़ी आपका काम चलाने वाला ऑर्गेनाइज़र है, काफ़ी अच्छा।
चलिए आते हैं नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र पर। तो उसी प्लाई के मैंने जो छोटे छोटे से फ्लैप्स काटे थे तो एक प्लाई बच गया था, तो मैंने इस तरह का पटली टाइप का बना दिया है। अक्सर आपने पटली देखी होंगी, इस तरह की बनती हैं। तो इसको मैंने उसी अकॉर्डिंग काट रखा था और इसमें फिर मुझे एक पटली भी मिल गई थी इस तरह की, तो मैंने पिन से इसको भी अच्छे से पिन अप कर दिया है। और पिन ये जो पतले वाले नेल होते हैं ना, उनको ख़रीदना है जो स्पेशली लकड़ी के लिए होते हैं, तो इससे अच्छे से पिन हो जाती हैं वो लकड़ियाँ। या आप चिपका भी सकते हैं, जो लकड़ी चिपकाने वाला फेविकॉल आता है ना, उससे आप आराम से आप चिपका भी सकते हैं। सो ये बन गया है और इसके ऊपर भी हम अगेन वॉलपेपर ही लगाएंगे। अगेन आप कलर भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, बट मेरे पास वॉलपेपर था और कभी चेंज करना है तो आराम से कर लेंगे। एंड आगे जाके हम इसको पेंट वगैरह भी कर लेंगे जैसा मुझे सूटेबल लगेगा, बट अभी वॉलपेपर से ही काम चला रहे हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र आप आराम से घर पर बना सकते हैं बिना खर्चे के, और मुझे ये काफ़ी पसंद आ गए थे बनाने के बाद। सो थोड़ी तो मेहनत लगती है, बट जो आउटपुट आता है ना वो काफ़ी अच्छा होता है और जो बिल्कुल उन चीज़ों को देख देख के अपने आप में ही खुशी मिलती है। तो ऐसे ही होता है ना, पैसे बचाओ और घर को चलाओ, यही होते हैं जुगाड़। हमें अगर हम होम मेकर्स या लेडीज़ हैं ना, उनको पैसे ऐसे ही बचाने पड़ते हैं जब हमारे पास बजट नहीं होता है, हम चीज़ों को ख़रीद नहीं सकते हैं। तो इस जो पटली पर रखना था ना मुझे अपना केटल और मिक्सी जार रखना था, तो मैंने इसको यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। पहले भी वुडन की ट्रे में ही मैं रखती थी, बट वो थोड़ा सा दो ही चीज़ें आती थी और थोड़ा मुझे स्पेस ज़्यादा लगता था, ज़्यादा वो घेर रहा है। अब आती है किचन को ऑर्गेनाइज़ करने की बारी। तो जो मेरा माइक्रोवेव था तो मैंने यहाँ से हटा दिया है और इसको बाहर ही एक तख्ता डला है ना उसके ऊपर रख दिया था। तो लकड़ी का ही है ये नहीं, तो इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई रखने में, आराम से इसको यहाँ पर रख देंगे। और कम ही यूज़ होता है क्योंकि माइक्रोवेव तो जब भी यूज़ होगा यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। अगर किचन काउंटर टॉप पे माइक्रोवेव वगैरह बड़ी चीज़ रखती है तो उसके नीचे ना काफ़ी गंदगी हो जाती है और डेली हम उनको हटा के भी क्लीन नहीं कर सकते हैं और स्पेस भी काफ़ी जा रहा था। तो मैंने यहाँ का जो कॉर्नर है वो एकदम से एम्प्टी कर दिया, खाली कर दिया है। अच्छे से इसको क्लीन किया और माइक्रोफाइबर क्लॉथ से आराम से हो जाता है। और यहाँ पर अब हम इसको ऑर्गेनाइज़ करेंगे। तो ये वाला जो ऑर्गेनाइज़र बनाया था इसमें हम 2 टीयर रैक ही समझ लीजिए इसको। तो दोनों साइड हम आराम से किसी चीज़ को ही ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। बट वो कॉर्नर में बहुत छोटा सा लग रहा था, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, जो हमारा माइक्रोवेव का स्टैंड है उस पर सारे स्पाइसेस रख दिए लेडी सूजन में, और ये भी लुक वाइज काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये जो है ऑर्गेनाइज़र उसको भी मैंने साइड में रखा है। इस पर हम रखेंगे सुंदर सुंदर से जार्स जो ग्लास के हैं। और हमेशा ही ट्राई करिए जो किचन काउंटर टॉप है ना, जो सामने दिख रही हैं चीज़ें, उस पर सुंदर सुंदर से जार्स रखिए। अपने किचन में जितने भी सुंदर सी चीज़ें हो या स्पेशली अगर आपके पास सेरेमिक के हैं वो रखिए, नहीं हैं तो आप इस तरह के ग्लास जार्स भी रख सकते हैं। ये भी देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं और जो किचन का है ना रिच लुक आता है वो ग्लास जार से। तो मैंने ऊपर जो जितने भी स्पाइसेस यूज़ हो रहे थे वो रख दिए हैं। कुछ DIY किए थे, ये कंटेनर्स वो रखे हैं, क्योंकि अगेन कलरफुल चीज़ें हमारी जो किचन को है एक अट्रैक्टिव लुक दे देती हैं। एंड अगेन ये वुडन ट्रे रखी हुई थी, इसमें मैंने अपनी मिक्सी और केटल रखे हुए थे। स्पेस ज़्यादा ले रहा था और केटल के लिए भी वो सूटेबल नहीं थी, इसलिए मैंने इस वाली रैक को बनाया है और इसमें भी आराम से चीज़ें आ गई हैं। एंड एक कॉर्नर पे मैंने अगेन वुडन ट्रे रखी है जो साइज़ में काफ़ी बड़ी है, तो इसको मैं चेंज नहीं करने वाली हूँ, बस क्लीन करके इसको रख दूँगी। और इसमें सारे ऑयल बोटल्स हो जाते हैं और कूटनी वगैरह हो जाती है। एंड जो हमारे पास जैसे स्पैचुला बड़े बड़े या नाइफ़ वगैरह हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हम रख देते हैं, तो हैंडी भी होती हैं और एक कॉर्नर में एक ट्रे में आराम से आ जाती हैं, क्लीनिंग भी आसान हो जाती है करनी। सो अब थोड़े से चेंजेस से मेरी किचन में काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी हो गया है, किचन में ज़्यादा से ज़्यादा सामान भी बन गया है, क्योंकि कॉर्नर पूरा माइक्रोवेव ले रहा था तो वो स्पेस बिल्कुल जा रहा था, भरा भरा सा लगता था। और इसको मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मेरा जो किचन का काउंटर टॉप है वो ऑर्गेनाइज हो गया है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब थोड़ा सा स्पेसियस लगेगा तो खाना बनाने में भी मन लगेगा। और आपको कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा एंड पूरा वीडियो एंजॉय करिएगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आएगा। चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा, छोटी सी फैमिली का पार्ट बन जाइएगा। मिलते हैं एक आपको नेक्स्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, tata and take care.